अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स आज हम फ़र्स्ट ईयर इंग्लिश की first poem The Rain start करेंगे, जो कि एक ब्यूटीफुल फिनोमिना ऑफ नेचर के बारे में है। तो पोइम को पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा इसके राइटर के बारे में बात कर लेते हैं। डब्ल्यू एच डेविस जो कि WilliamHenryDavies है, ये 1871 में पैदा हुआ एंड 1940 में उसकी डेथ हुई। इसकी थोड़ी सी ऑटोबायोग्राफी देख लेते हैं। विलियम WilliamHenryDavies जो है वो एक वेलिश पोइट था, मतलब वेल्स में पैदा हुआ। वेल्स जो है वो यूके की एक किंगडम है, यूके जिसे ग्रेट ब्रिटेन भी कहा जाता है और उर्दू में हम उसे अज़ीम बरतानिया बोलते हैं। यूके बेसिकली चार रियासतों से मिलकर बना है, England, Scotland, Wales and North Ireland. तो जो डब्ल्यू एच डेविस है ये वेलिश पोइट है, वेल्स में पैदा हुआ। इसने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ एक ट्रैम के तौर पे किया, फेरीबान भी रहा, बैगर था, लोगों से मांग मांग कर गुजारा किया करता था और बहुत ही एक बिटर, एक बहुत ही मुश्किल किस्म की इसने ज़िंदगी गुजारी और बचपन बहुत मुश्किल में गुजरा इसका, जिसकी एक वजह ये भी थी कि इसकी पैदाइश के बाद इसके फादर की डेथ हो गई और इसकी मदर ने दूसरी शादी कर ली, तो इसके दादा ने इसकी परवरिश की। तो ज़्यादातर टाइम ये आवारा गर्दियाँ करते हुए ही गुजारता था। यही वजह है कि फ़ारिग था तो नेचर के बहुत करीब रहा, बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग की उसने और बाय बोट नॉर्थ अमेरिका की तरफ बार बार जाता था और तब तक ये ट्रैवलिंग करता रहा कि जब एक दफ़ा ट्रेन में जंप की कोशिश में अपनी एक टांग इसने खो दी। तो नेचर के करीब रहा, ट्रैवलिंग करता था और ट्रैम था, तो इस वजह से इस ये सारे एक्सपीरियंसेस जो हैं इसकी पोइट्री में भी, इसके काम में भी हमें नज़र आते हैं। इसका काम नेचर के बारे में बहुत ज़्यादा है और बिटर रियलिटीज़ ऑफ लाइफ और poor, the hardships of the poor people, उनके बारे में ये बहुत लिखा है इसने। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स को देख लेते हैं। The Soul's Destroyer and Other Poems जो कि 1905 में पब्लिश हुआ। The Autobiography of a Super Tramp जो कि 1907 में पब्लिश हुआ। नेचर पोइम्स एंड अदर्स 1908 में पब्लिश हुआ। 40 न्यू पोइम्स 1918 में। द लोनलीएस्ट माउंटेन 1939 में पब्लिश हुआ। तो पोइम को पढ़ने से पहले हम इसका थीम देख लेते हैं।
बारिश जो कि एक सादा मगर खूबसूरत पोइम है और एक कुदरती अमल बारिश के बारे में है और इसके कुछ अलामती मतलब भी हैं। जैसे कि जब बारिश होती है तो दरख्तों पर पड़ती है तो ऊपर वाली सतह के पत्ते बारिश का पानी पहले हासिल करते हैं और अपनी प्यास बुझाते हैं और जो बच जाता है वो नीचे वाले पत्तों को मुंतकिल कर देते हैं। तो ये मेटाफोरिकल है, बिल्कुल इसी तरह माशरे के जो अमीर लोग हैं वो तरक्की के सुनहरी मौक़ों को सबसे पहले उनसे फ़ायदा उठाते हैं और फिर कहीं जाकर गरीब की बारी आती है। लेकिन ताहम बारिश के बाद का मंज़र बड़ा दिलकश होता है, जो कि हर एक के लिए खुशी का बायस बनता है और शायर हमें उम्मीद का पैगाम देता है कि जिस तरह से बारिश के बाद सूरज ज़रूर निकलता है, इसी तरह गम के बादल भी छट जाते हैं और खुशियों का सूरज ज़रूर तलू होता है। तो नज़म में पढ़ने वालों के लिए उम्मीद है कि दुख के बाद हमेशा सुख आता है, हालात कभी भी यकसां नहीं रहते और ये ज़िंदगी की बहुत बड़ी हकीकत है। इसलिए हमें कभी भी उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और हमेशा अच्छे वक्त का इंतज़ार करना चाहिए। तो चलें अब हम पोइम की रीडिंग करते हैं। I hear leaves drinking rain, I hear rich leaves on top, giving the poor beneath, drop after drop. 'Tis a sweet noise to hear these green leaves drinking near. And when the sun comes out, after this rain shall stop, a wondrous light will fill each dark round drop. I hope the sun shines bright, it will be a lovely sight. जी, तो पहले हम इसके आउटर मीनिंग्स, इसके सुपरफिशियल मीनिंग्स वो देख लेते हैं। मैं इसकी लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन करती हूँ और फिर इसके बाद इसके मेटाफोरिकल और सिंबॉलिक मीनिंग्स को हम देखेंगे। I hear leaves drinking rain, मैं पास ही पत्तों को पानी पीते हुए सुन सकता हूँ। I hear rich leaves on top, ऊपर के जो पत्ते हैं उनको वो रिच लीव्स कह रहा है क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा मौका मिलता है पानी पीने का, और फिर जो बच जाता है वो नीचे वाले पत्तों को मुंतकिल करते हैं। गिविंग द पुअर बीनीथ, बाकी जो बचा हुआ नीचे वाले पत्तों को देते हैं। ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप, एक कतरे के बाद कतरा, कतरा कतरा करके। 'Tis a sweet noise to hear, 'tis जो है ये कॉन्ट्रैक्शन है इट इज़ की, ये सुनने में एक बहुत ही मीठा सा शोर है। These green leaves drinking near, और ये सब्ज़ पत्ते जो हैं मेरे पास ही पानी पी रहे हैं।
और जब बारिश रुक जाएगी, सूरज निकल आएगा तो उसके बारे में वो कहता है and when the sun comes out और जब सूरज निकल आएगा and this rain shall stop और ये बारिश रुक जाएगी अ वंड्रस लाइट एक हैरान कुन रोशनी विल फिल भर देगी ईच डार्क हर गोल, हर तारीख राउंड ड्रॉप गोल कतरे को। और वो कहता है फिर I hope the sun shines bright कि मुझे उम्मीद है कि सूरज पूरी आबोताब से चमकेगा। It will be a lovely sight और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत नज़ारा होगा। तो ये इसके आउटर मीनिंग्स थे। अब हम इसके थोड़े से डीपर मीनिंग्स को देख लेते हैं, इसके मेटाफोरिकल मीनिंग्स को। The rain के I hear leaves drinking rain अब देखें कि जो पत्ते हैं उसको पानी, वो कहता है मैं पत्तों को पानी पीते हुए सुन सकता हूँ। तो पानी पीना जो है वो एक ह्यूमन ट्रेट है। तो यहाँ पे उसने पर्सोनिफिकेशन यूज़ की है। पर्सोनिफिकेशन क्या है कि to attribute a human quality to lifeless objects और डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स। किसी भी चीज़ को अगर कोई ह्यूमन क्वालिटी दे दी जाए तो वो पर्सोनिफिकेशन कहलाती है। तो यहाँ पत्तों को ह्यूमन क्वालिटी दी गई है, जो लीव्स हैं वो ड्रिंक कर रहे हैं रेन को, ठीक है। तो यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुई है। उसके बाद वो कहते हैं I hear rich leaves. Rich leaves mean अमीर पत्ते, ज़रख़ेज़ पत्ते, फर्टाइल पत्ते, ऊपर वाले पत्तों को कहता है। आउटवर्डली तो ये पत्तों को कहता है, लेकिन इनवर्डली के जो ये सिंबल है रिच लीव्स जो है वो सिंबल है अमीर लोगों का, जो कि जिस तरह से पत्ते जो हैं ऊपर वाले रिच लीव्स हैं उनको मैक्सिमम मौका मिलता है कि वो मैक्सिमम पानी जो पी लें और जो बचा है वो नीचे वालों को दे दें। तो इसी तरह अगर हम जो दरख्त है उसको एक सिंबल ले लें, मुआशरे का सिंबल ले लें, और जो रिच लीव्स हैं वो रिच पीपल हैं, और जो पुअर लीव्स हैं नीचे वाले पत्ते वो पुअर पीपल हैं, और रेन जो है उसको हम सिंबल ले लें अपॉर्चुनिटी का, तो मुआशरे में जो रिच पीपल हैं उनको मैक्सिमम जो है मौका मिलता है जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनसे फ़ायदा उठाने का। और जब वो उससे पूरी तरह से सैराब हो जाते हैं, पूरी तरह से फिल अप हो जाते हैं, उनको पूरी तरह मैक्सिमम यूटिलाइज़ कर लेते हैं, तो जो बचा खुचा होता है वो नीचे वाले लोगों को, गरीब लोगों को दे देते हैं। तो अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, जो रेन है वो अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो कि अमीर लोगों के लिए मैक्सिमम होती हैं, और जो बच खुच जाता है वो नीचे वाले लोगों को, जैसे अमीर पत्ते जो हैं ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप कतरा कतरा करके दे रहे हैं, तो ड्रॉप जो है यहाँ पर सिंबल है कोइन का, तो वो भी अमीर लोग हैं, गरीब लोगों को फिर कोइन कोइन करके, धेला धेला करके, पैसा पैसा जो है वो थोड़ा थोड़ा करके बचा कुचा गरीब लोगों को दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद टिस जो है, इट इज़ का कॉन्ट्रैक्शन है स्वीट नॉइस। अब देखें स्वीट नॉइस, नॉइस शोर, शोर स्वीट कैसे हो गया?
शोर तो जो होता है वो बहुत बुरा लगता है, ठीक है। तो स्वीट नॉइज़ जो है ये यहाँ इसने एक टर्म यूज़ की है जिसको हम ऑक्सीमोरोन कहते हैं। ऑक्सीमोरोन होता है कि किसी भी लिटरेरी वर्क की ब्यूटिफिकेशन के लिए, उसको अदबी खूबसूरती देने के लिए दो ऑपोजिट वर्ड्स को इकट्ठे कर दिया जाता है, ठीक है, जैसे स्वीट नॉइज़। इसी तरह आपको एक एग्जांपल दूंगी, जैसे डेफनिंग साइलेंस, कार कान फाड़ देने वाली खामोशी। तो जो खामोशी तो खामोश होती है, कार कान फाड़ देने वाली कैसे? तो ये ऑक्सीमोरोन है, ठीक है। ये लिटरेरी खूबसूरती अता करने के लिए ऑपोजिट वर्ड्स को जोड़ा गया है, ठीक है। तो यहाँ स्वीट नॉइस जो है वो ऑक्सीमोरोन है। उसके बाद जो नेक्स्ट पैसेज है इसमें हमें होप का सिंबल है, and when the sun comes out. अब जो सन है ये भी सिंबल है होप का, उम्मीद का, नॉलेज का, इक्वालिटी का, ठीक है। तो वो कहता है कि जब ये रेनी डे ख़त्म हो जाएगा, आपको पता है रेनी डे जो होता है वो लिटरेचर में सिंबल होता है मुश्किल वक्त का। तो बारिश का मौसम और मुश्किल वक्त जब थम जाएगा तो वो कहता है कि सूरज, मुझे उम्मीद है, पूरी आबोताब के साथ चमकेगा, जो कि उम्मीद का सूरज होगा गरीबों के लिए, जिसमें उन्हें जस्टिस का सिंबल बनेगा, जो कि इक्वालिटी का सिंबल बनेगा। और जब ये सूरज चमकेगा तो जो गरीब लोग हैं उनके हालात भी बेहतर होंगे और उनकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आएंगी और सुकून भरेगा। इसी वजह से वो कहता है कि मुझे उम्मीद है कि सूरज जो है पूरी आबोताब से चमकेगा और ये बहुत ही फिर खूबसूरत नज़ारा होगा, ठीक है। कुछ वर्ड्स हैं मुश्किल, उनके मीनिंग्स देख लेते हैं, जैसे बीनीथ, बिलो, नीचे, अंडर, ठीक है। फिर वॉन्ड्रस, अमेजिंग, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, हैरान कुन, ठीक है। ब्राइट, ग्लोइंग, लाइवली, चेयरफुल, चमकती हुई, ठीक है। एंड लवली, ब्यूटीफुल, खूबसूरत, ठीक है। तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन थी। मैंने इसके आउटर मीनिंग्स भी और इसके इनर डीपिंग, मेटाफोरिक और सिंबॉलिक मीनिंग्स भी डिस्कस कर दी आपके साथ। तो इसमें से आपको एक्सप्लेनेशन आएगी रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट के साथ, जो कि फाइव मार्क्स की होगी और इसमें से आंसर क्वेश्चन भी आएंगे। तो बेस्ट पॉसिबल क्वेश्चंस जो हो सकते हैं मैं वो भी आपके साथ थोड़ा डिस्कस कर लेती हूँ जी। How can a rainy day be enjoyed, कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रेनी डे किस तरह से इंजॉय किया जा सकता है, तो इसका आंसर आप दे सकते हैं, a rainy day can be enjoyed in different ways by playing games, by eating different dishes, by going outside for picnic, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है, what happens when the rain stops, तो जब बारिश रुक जाती है तो क्या होता है? तो क्या होता है, when the rain stops the sun comes out, सूरज निकल आता है। It makes everything bright and cheerful हर चीज़ जो है वो चमकदार और खुशकुन हो जाती है। Therefore the poet hopes to have a lovely sight तो जो पोइट है, शायर है, उसको उम्मीद है कि बहुत खूबसूरत नज़ारा होगा फिर जब सूरज निकल आएगा। और the poet has used symbols symbols का इस्तेमाल उसने कैसे किया है? The poet has used a number of symbols in the poem जैसे कि the rich leaves are the symbol of the rich people and the poor leaves are the symbol of poor people जो रिच लीव्स हैं वो अमीर लोगों का और जो पुअर लीव्स हैं वो गरीब लोगों का सिंबल है। फिर the rain is a symbol of opportunities मवाक़े का सिंबल है and the sun is a symbol of knowledge and equality and hope as well तो जो सूरज का निकलना है वो उम्मीद का, की अलामत है, वो नॉलेज की, वो इक्वालिटी की अलामत है, वो जस्टिस की अलामत है, ठीक है? तो ये बेस्ट पॉसिबल क्वेश्चंस हो सकते थे जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है?